हेलो my dear student, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया ही रहना चाहिए हमारे प्यारे स्टूडेंट। आज जो है मैं आप लोग को बताने वाला हूं क्या चीज, Question Bank, Guess Paper और नोट्स पेपर। और हमारे हाथ में भी है आप लोगों का Question Bank, ठीक है ना। यहाँ पर यहाँ पर Guess Paper और यहाँ पर Model Paper, आप लोग देख रहे होंगे Model Paper है ना, Model Paper है, यहाँ पर Guess Paper है और यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर अन्य प्रकाशन का Model Paper है। तो ये सभी चीजों के बारे में आप लोग को मैं बताने वाला हूँ, ठीक है ना। ये सभी चीजों के बारे में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। आप लोगों को एकदम गौर से देखना है, सभी चीजों का निचोड़ मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊंगा कैसे आप लोगों को मात्र 100 क्वेश्चन 2 मार्क्स वाला, ठीक है ना, 300 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव वाला और उसी में से पूरा क्वेश्चन रहेगा। यानी कि सब्जेक्टिव में 100 क्वेश्चन पढ़िए, उसी में से रहना चाहिए, कोई भी सब्जेक्ट हो। और ऑब्जेक्टिव में मात्र 300 क्वेश्चन पढ़ना है और उसी में से सभी चीज रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को बात ये रह गई कि एक्स्ट्रा पढ़ाई, तो पहले नंबर में आप लोग को पढ़ने का ट्रिक बताऊंगा, क्योंकि आप लोगों को यदि मैं जो ट्रिक बताऊंगा वो ट्रिक के फॉलो करेंगे तो आप लोग को 450 प्लस नंबर आप लोग को रुकेगा नहीं। प्रत्येक सब्जेक्ट में 90 प्लस एकदम 100% आएगा, 90 प्लस मैं गारंटी के साथ कहता हूं। किस तरह से आएगा वो आप लोगों को ध्यान देना है। देखिए सबसे पहले Question Bank, Question Bank के बारे में आप लोग को सबसे पहले अध्ययन करना चाहिए। Question Bank आखिर होता क्या है? Question Bank वो होता है हमारे प्यारे लाल, जो मैं आप लोग को बता रहा हूं। Question Bank उसको कहते हैं हम लोग जो बोर्ड एग्जाम में जितना क्वेश्चन आप लोग को 8 साल या 10 साल या 12 साल या 15 साल के अंदर में पूछा गया है, उसका प्रीवियस ईयर यानी कि ऑल ईयर का क्वेश्चन को हम लोग Question Bank कहते हैं। और Question Bank में आप लोग को पूरा आंसर क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, ठीक है ना, आता है पब्लिकेशन का। तो अब बात ये रहा कि Question Bank से आप लोगों को क्या करना चाहिए। जैसे कोई कहता है कि भैया बोर्ड एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछता है, अब भैया Question Bank खरीद लो, देख लो एक बार, बात समझ रहे हैं एकदम। तो Question Bank से आप लोग को ये बात पता चल गया कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछता है। और 2 साल का छोड़ करके बैक का जो है ऑल ईयर का मतलब क्वेश्चन है, क्वेश्चन आंसर आप लोग तैयारी करते रहे। दूसरी number guess paper, guess paper के बारे में मैं आप लोग को बताऊंगा, जिसका पढ़ाई नहीं हो पाता है तो Guess Paper से पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ना हुआ सभी बेकार होता है क्योंकि Guess Paper में अपना भाषा में दिया हुआ रहता है। उसके बाद आप लोग को मैं बता रहा हूँ नोट्स पेपर, नोट्स कैसे तैयार करें, तो नोट्स पेपर के बारे में मैं बताऊंगा कि नोट्स पेपर कैसे तैयार करना है, ये सभी के बारे में। तो ध्यान देंगे आप लोगों को कि नोट्स पेपर जो है उसमें आप लोगों को तैयार करने के लिए सबसे बेहतर तरीका होता है कि जो आपको सबसे डिफिकल्ट लगे और याद नहीं होता है उसी को हम लोग नोट्स बनाते हैं और उसको एक इकट्ठा करके और रखते हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे उसी को हम लोग नोट्स में बनाते हैं, ठीक है। तो नोट्स में हम लोग बताते हैं तो बना लेते हैं। उसके बाद देखिए आप लोग Question Bank के बारे में बता दिए, Guess Paper के बारे में और नोट्स पेपर। Guess Paper कैसे लिया जाए, कैसे पढ़ा जाए, वो सभी मैं बताऊंगा। Guess Paper क्या होता है, जब हमको पूरा पढ़ाई हो जाता है तो गेस का थोड़ा सा सहारा लेते हैं कि कैसा कैसा गेसिंग क्वेश्चन उसमें दिया है उसको भी देख लेंगे।
लेकिन हम लोग आंसर किसका लेंगे, तो नोट्स का लेंगे। आंसर किसका लेंगे हमारे प्यारे स्टूडेंट, तो नोट्स का लेंगे। क्यों नोट्स का आखिरकार हम क्यों लेंगे, मतलब कि जे आंसर, क्योंकि Guess Paper में अल्टर तरीका से भी दिया हुआ रहता है आंसर, बात समझ रहे हैं ना, जो आपको समझ में ही नहीं आएगा, इसलिए कोई नोट्स से आप लोग तैयार करेंगे। Question Bank में आप लोग को उसका आंसर दिया हुआ आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन उसमें कुछ ऐसा आंसर होगा जो आपको पता नहीं होगा, तो उसे पता कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग को अब मैं पूरा डिटेल बताता हूँ। तो ये तीनों चीज से यदि आप लोग पढ़ाई कर लेते हैं, तो यही तीनों चीजों से आप लोग यदि अभी से पढ़ाई करते हो तो आप लोग को मैं गारंटी देता हूं कि साढ़े चार सौ प्लस नंबर यदि एक महीना के अंदर में अगर आप लोग ये सभी चीजों से तैयारी करते हैं जिस प्रकार से मैं बताऊंगा, तो आप लोगों को 400 प्लस नंबर एकदम हंड्रेड परसेंट। अब मेरा स्टूडेंट जो है, मैं इसी टिप्स से मैं आप, मैं बताया था पिछले साल, तो इस बार लाया है चार सौ इकसठ नंबर लाया है यही टिप्स के कारण। तो आप लोग ये टिप्स को फॉलो। तो चलिए आप जो है हम लोग जो है प्लान के बारे में चलते हैं। बेस्ट प्लान क्या रहने वाला, आप लोगों का बेस्ट प्लान क्या रहने वाला है वो आप लोगों को ध्यान देना है। यदि आप लोगों को सभी चीजों का, सभी चीजों का निचोड़, ठीक है ना, सभी चीजों का निचोड़ यदि लेना है, अगर आप लोग देखिए आर्ट्स वाले, ये मैं इंटर का बात कर रहा हूं, कॉमर्स वाले और साइंस वाले, साइंस वाले, ठीक है ना, ये तीनों वाले हैं। तो मैं आर्ट्स और कॉमर्स के लिए मैं आप लोग को बताता हूं हिंदी और इंग्लिश, ठीक है ना, हिंदी और इंग्लिश, बात समझ रहे हैं, हिंदी इंग्लिश। तो ये आप लोग को आर्ट्स और कॉमर्स वालों के लिए हिंदी और इंग्लिश, और आप लोगों को जो है आर्ट्स वालों के लिए आप लोगों को बेस्ट तरीका से आप लोग को अलग से भी तैयारी कराया जाएगा, और साइंस वालों के ऑल सब्जेक्ट, साइंस वालों के लिए ऑल सब्जेक्ट के बारे में बताने जा रहा हूं। यदि आप लोग परचेस करते हैं तो साइंस वालों के लिए मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में आप लोग को बहुत ही बेहतर तरीका से एकदम पीडीएफ नोट, साथ में आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप पर टेस्ट भी चलता है सप्ताह बाई सप्ताह, साथ में आप लोग को जो भी हम लोग ऑफलाइन क्लास कराते हैं उसका पीडीएफ नोट्स आप लोगों के साथ प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है ना। अब बात ये रहा कि चार सौ निन्यानवे रुपया, तो सर ये हिंदी और इंग्लिश के लिए क्या प्राइस रहेगा? और मैं गारंटी देता हूं कि हिंदी और इंग्लिश में आप लोग को 95 नंबर तक आप लोग ला सकते हो। और साइंस वाला में मैं बात करता हूं आप लोग को फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ इस सब में, तो आप लोग को थर्टी, नाइन्टी थर्टी तक मैं कह सकता हूं, मतलब नाइन्टी थ्री तक मैं कह सकता हूं, क्योंकि नाइन्टी थ्री मेरा लास्ट स्टूडेंट मैं लाया है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, और मैथ में लाया है निन्यानवे नंबर, मैथ में निन्यानवे नंबर तक। यानी कि आप लोग यदि मेरा पीडीएफ नोट से पढ़ सकते तो इतना इतना नंबर ला सकते हैं ऑल सब्जेक्ट में, ठीक है ना। तो आप लोगों को वन सब्जेक्ट लीजिएगा तो 99 में, यदि ऑल सब्जेक्ट लेते हैं आप लोगों को तो चार सौ निन्यानवे रुपया में आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा। और फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप लोग खोजते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट वाला भी मिल जाएगा, आप लोग को चिंता नहीं करना है। तो मेरा ये नंबर रहा नब्बे संतानवे जीरो बीस छः सौ पंद्रह, ये Google Pay, Phone Pay, ऑल चीज का ये मेरा नंबर है।
आप लोग इस नंबर से कांटेक्ट करके आप लोग कोई भी चीज आप लोग पूछ सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ नोट्स नहीं लेना है तो मैं जिस तरह से आप लोग को बताया हूँ तैयारी करना, उस तरह से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। और आप लोग को मैं गारंटी देता हूं, यदि मेरा पीडीएफ नोट्स आप लोग ले लेते हैं तो एकदम चार चार सौ इकसठ नंबर मेरा स्टूडेंट लास्ट लाया है ऑनलाइन में पढ़ करके, ठीक है ना, लास्ट लाया है, जो कि मैं बताया हूँ ना, अंठानवे नंबर मैथ में लाया था, केमिस्ट्री में तिरानवे नंबर, फिजिक्स में नब्बे नंबर और इंग्लिश में लाया था वो जो स्टूडेंट सबसे हाईएस्ट वाला है उसको आया था पचासी नंबर और हिंदी में लाया था पंचानवे नंबर। और एक और स्टूडेंट ऐसा है कि इंग्लिश में वो लाया था पंचानवे नंबर, मतलब थोड़ा बहुत हेर फेर होता है ना, कोई किसी में कम कोई के ज्यादा होता है, लेकिन हाईएस्ट चार सौ इकसठ वाला का मैं ये बात बताया हूँ। यदि आप लोग चाहते हैं इसको लेना तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं आप लोग हंड्रेड परसेंट लीजिए, मैं गारंटी देता हूं आप लोग को कि साढ़े चार सौ नंबर हर सब्जेक्ट में आप लोग को नाइन्टी परसेंट नंबर झुकेगा नहीं। और डेली टेस्ट भी चलता है वहां पर, मतलब सप्ताह में एवरी ईयर सप्ताह में व्हाट्सअप ग्रुप बनाया गया है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट अभी तक जुड़ चुके हैं, आप लोग भी जुड़िए और आप लोग भी पीडीएफ नोट्स लीजिए, ठीक है। तो चलिए आप लोगों को मैं बताता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट कहाँ से लेना है। तो आप लोगों को मैं बता रहा था कि आप लोग को free of cost PDF notes लेना है तो आप लोग को आ जाना है गूगल या क्रोम पर सर्च कर देना है Study Syllabus Praveen Kumar, ठीक है ना, सर्च कर देना है एकदम। आप लोग को देख लीजिए वर्ड बाय वर्ड, आप लोग को Study Syllabus Praveen Kumar बोल भी दीजिएगा तो आप लोगों के पास इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा इंटरफेस, ये वाला ब्लू का, इसी पर, ठीक है ना, इसी पर क्लिक कर देना है और आप लोग को एक और पेज खुल करके आएगा और पेज खुल करके आएगा। यहाँ से आप लोग को मैं बता रहा हूँ, या आईएससी का all chapter by chapter, arts का भी आप लोग को मिल जाएगा ऑल चैप्टर बाय चैप्टर। और आप लोग Question Bank एवरी ईयर सभी चीजों का आप लोग को दो हज़ार तेईस वाला Question Bank जो दिया हुआ है उसमें आप लोग को पूरा Question Bank अवेलेबल करा दिया गया दो हज़ार तेईस एग्जाम जब हुआ है वहां तक। फिर चौबीस का एग्जाम होगा, चौबीस का भी यहाँ पर Question Bank डाला जाएगा। जैसे जैसे होता है वैसे वैसे यहाँ पर डलाते जाता है। तो आप लोग को चिंता नहीं करना है, आप लोग के लिए हम पूरा खुल करके एकदम तैयारी कर रहे हैं। जैसे कि आप कहिए कि सर Question Bank खोल कर बताइए, तो चलिए हम Question Bank खोलते हैं। यदि चैप्टर बाय चैप्टर से तैयारी करना है तो ये सब अपना अपना चल जाइएगा। इसको कट कर देना है और कट करने के बाद हमारे प्यारे स्टूडेंट को चले आना है कहाँ पर, देखिए है ना यहाँ पर भौतिकी Question Bank है ना दिया हुआ है, यहाँ पर भौतिकी Question Bank पर हम लोग डाल दिए, यानी फिजिक्स पर। तो यहाँ पर Question Bank आप लोग को टोटल यहाँ पर देखेंगे तो आप लोग को यहाँ से देखिए फिजिक्स केमिस्ट्री सभी चीज फिजिक्स पर टिपे हैं तो देखिए यहाँ से आप लोग को फिजिक्स का एवरी क्वेश्चन एकदम मिल जाएगा, Question Bank पूरा। देखिए दो हज़ार नौ से Question Bank दिया हुआ है, कब से है तो दो हज़ार नौ से, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं दो हज़ार नौ से लेकर के पूरा आंसर के साथ दिया हुआ है, ए टू जेड आप लोग को दिया हुआ है। तो यहाँ से आकर के आप लोग पूरा पढ़ सकते हैं। तो चलिए हमारे प्यारे स्टूडेंट, मिलते हैं आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों को इतना ही पर बेस्ट ऑफ लक, और आप लोग जरूर पीडीएफ और नोट्स आप लोग परचेस करें मेरा, आप लोग को मैं गारंटी देता हूं, मेरा व्हाट्सअप नंबर है, हर चीज का है मेरा, आप लोग हमसे कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए इतना पर बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद जय भारत।